नमस्कार दोस्तों, इनको देखिए, तस्वीर में जो रामनवमी की शोभा यात्रा में ये जो महिला आपको दिखाई दे रही हैं, ये माधवी लता है, बीजेपी की उम्मीदवार हैं। रामनवमी के जुलूस के दौरान रास्ते में मस्जिद दिखी तो माधवी का धर्म जाग गया। उन्होंने कमान खींचने और तीर मारते हुए मस्जिद को तोड़ने का इशारा कर दिया और फिर उनकी हंसी ने उनकी जो मानसिकता है उसका परिचय भी बखूबी दे दिया। दोस्तों, पिछली बार रामनवमी में मस्जिदों के सामने किस तरीके से हंगामा हुआ था ये सभी ने देखा था, लेकिन इस बार रामनवमी से पहले आपको ऐसी कई तस्वीरें दिखाई दी होंगी जहां पर मस्जिदों को पर्दा डालकर कवर किया गया है ताकि इस तरीके के किसी भी हंगामे से बचा जा सके। लेकिन फिर भी दोस्तों कुछ लोग हरकतों से बाज ही नहीं आ रहे हैं। सोचिए दोस्तों, रामनवमी के दिन श्री राम के जन्म को मनाया जाता है, लेकिन श्री राम के जन्मदिन पर खुद को राम भक्त कहने वाले ये लोग उन्हीं के आदर्शों को भूल गए हैं और हिंसा और नफरत दिखा रहे हैं। दोस्तों, ये viral वीडियो हैदराबाद का बताया जा रहा है। कुछ दिन पहले यही माधवी लता मुस्लिम महिलाओं और बच्चों के हक की बड़ी-बड़ी बातें कर रही थी। हैदराबाद में धार्मिक कार्ड खेलने की कोशिश कर रही थी, कह रही थी कि अगर मैं चुनाव जीतती हूँ तो सभी का विकास करूंगी, मुसलमानों का विकास करूंगी। वो ये भी कह रही थी कि जो हक हमें मिलता है वो इनको भी मिलना चाहिए। सुनिए।
हम चाहते हैं हर मुसलमान औरत, हर मुसलमान स्त्री, हर मुसलमान माँ को भी यही हक, हक मिलना चाहिए जो हमें मिल रहा है।
लेकिन आज दोस्तों इस viral वीडियो से उनकी मानसिकता पर सवाल खड़े होने लगे हैं। अब ये वीडियो आग की तरह सोशल मीडिया पर फैल गया है। वसीम लिखते हैं कि narendra modi का बनाया हुआ भारत, जिसमें हैदराबाद से बीजेपी की उम्मीदवार माधवी लता एक मस्जिद की तरफ तीर से निशाना लगाने का इशारा करती नजर आ रही हैं। एक और यूजर ने लिखा है कि भाजपा नेता माधवी लता चली अब मुसलमानों की तरक्की की बात करने, हैदराबाद में धार्मिक कार्ड काम नहीं आ रहा बीजेपी का, वहां की जनता शिक्षा, स्वास्थ्य, महंगाई, बेरोजगारी के मुद्दे को ध्यान में रखकर वोट देती है। एक और पेज से ट्वीट किया गया है, ये भी देखिए। हैदराबाद से बीजेपी प्रत्याशी माधवी लता मस्जिद की तरफ तीर चलाने का इशारा देखिए, ये टी राजा का फीमेल वर्जन है। मुसलमानों को बराबर भड़काने का प्रयास किया जा रहा है, पर भारत के मुसलमान भड़केंगे नहीं। मुस्लिम समुदाय शांति और सुकून का प्रतीक है और ता कयामत तक रहेगा। हम अपने रब्बे कायनात पर यकीन करते हैं। इतना ही नहीं, एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने भी इस मामले पर खुलकर बोला है। उन्होंने कहा, बीजेपी और आरएसएस की ओर से धार्मिक ढांचे के पास जो अशोभनीय आक्रामक कृत्य किया गया है उसे आप लोग नहीं दिखा रहे हैं। उनके इस तरह के कृत्य से किस तरीके का संदेश दिया जा रहा है? अगर मैं होता तो आप लोग मेरे गले में सांप डाल देते। ओवैसी ने कहा कि वो शहर के युवाओं से अपील करते हैं कि पिछले पंद्रह वर्षों से हैदराबाद में शांति और सद्भाव है। भाजपा और आरएसएस ब्रांड हैदराबाद की छवि खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि दोस्तों, माधवी ने सोशल मीडिया पर अपने इस viral वीडियो को लेकर सफाई दी है। उन्होंने इसे गलत बताया है और कहा है कि उनके संज्ञान में एक वीडियो आया है जिसे नकारात्मकता फैलाने की कोशिश की जा रही है। उनका कहना है कि ये जो वीडियो है, ये जो viral वीडियो है, वो आधा अधूरा वीडियो है। अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि मैं स्पष्ट करना चाहती हूँ कि ये अधूरा वीडियो है। अगर ऐसी वीडियो के कारण किसी की भावनाएं आहत हुई हों तो मैं माफी मांगना चाहूंगी, क्योंकि मैं सभी व्यक्तियों का सम्मान करती हूँ। वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि मुख्य निर्वाचन अधिकारी विकास राजा ने कहा है कि ये मामला अब तक उनके संज्ञान में नहीं आया है। हालांकि इस घटना से माधवी की मानसिकता पर सवाल दोस्तों जरूर खड़े होने लगे हैं। इस पर आप क्या सोचते हैं, मैं कमेंट सेक्शन में लिखकर अपनी राय जरूर बताइएगा। ये खबर आप Ulta Chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।